नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज तीन मई सोमवार सुबह आठ बजे rajasthan की खास खबरें। बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब करें fighter news को और प्रेस करें बेल आइकन को। महामारी रेड अलर्ट जन अनुशासन पखवाड़े को लेकर पुलिस पूर्ण रूप से तैयार है। आज से प्रदेश में रेड अलर्ट जन अनुशासन पखवाड़ा शुरू होगा, जिसके चलते जयपुर में रविवार देर शाम पुलिस ने फ्लैग मार्च किया। यह flag march additional police commissioner Ajay Pal Lamba के नेतृत्व में जयपुर पुलिस कमिश्नर से निकाला गया। इस दौरान कोविड गाइडलाइन की पालना को लेकर संदेश दिया गया। कोरोना संक्रमण की चेन को तोड़ने के लिए पुलिस ने सख्ती बरतनी शुरू कर दी है। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने बारहवीं कक्षा के विद्यार्थियों की परीक्षा तैयारी में मदद के लिए प्रश्न बैंक जारी किए गए हैं। एक जून को समीक्षा बैठक कर सी बी एस ई की ओर से बारहवीं की परीक्षा तिथि का ऐलान किया जा सकता है। कक्षा बारहवीं के बारह प्रमुख विषयों के प्रश्न बैंक जारी किए गए हैं। इनमें business study, physical education, political science, history, sociology, English core, mathematics, accountancy, economics, chemistry, computer science और इंफॉर्मेटिक्स प्रैक्टिस के प्रश्न बैंक वेबसाइट पर जारी किए गए हैं। पूर्व में बारहवीं कक्षा के बोर्ड परीक्षा सैंपल पेपर्स भी जारी किए जा चुके हैं। सी बी एस ई ने दसवीं के विद्यार्थियों के रिजल्ट तैयारी का फॉर्मूला एक दिन पहले ही जारी है। बीस जून को सी बी एस ई दसवीं का परिणाम जारी करेगी। कोटा जिले की कुन्हाड़ी थाना पुलिस ने आदर्श नगर में नाई की दुकान पर छापा मारकर वीकेंड कर्फ्यू का उल्लंघन करते दो लोगों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने बताया कि दोनों व्यक्ति नियमों का उल्लंघन कर दुकान में ग्राहकों की कटिंग और शेव कर रहे थे। पुलिस मामले की जांच कर रही है। सिरोही जिले के स्वरूपगंज थाना क्षेत्र के धनारी हाईवे पर बनास पुलिया पर एक कार अनियंत्रित होकर खाई में गिरने के मामले में हादसे में घायल पिता ने भी इलाज के दौरान दम तोड़ दिया। पुलिस ने बताया कि पुत्र की घटनास्थल पर ही मौत हो गई थी, जबकि पिता को गंभीर हाल में अस्पताल में भर्ती करवाया गया था, जहां इलाज के दौरान रविवार शाम को उनकी भी मौत हो गई। पुलिस हादसे की जांच कर रही है। सीकर जिले के निमका थाना सब जेल में चौबीस कैदी कोरोना पॉजिटिव मिलने से हड़कंप मच गया। इसी के साथ ही पॉजिटिव मरीजों को अलग बैरक में शिफ्ट कर उनका उपचार शुरू कर दिया गया है। वहीं चिकित्सा विभाग की टीमें भी अलर्ट मोड पर रहकर उनके संपर्क में आए लोगों के सैंपलिंग का कार्य शुरू कर दिया है। B C M H O doctor Ashok Yadav ने यह जानकारी दी। बाड़मेर जिले के बालोतरा थाना क्षेत्र में दिन दिहाड़े फायरिंग होने की जानकारी सामने आई है। फायरिंग में एक युवक की मौत हो गई। सूचना पर पहुंची पुलिस ने मृतक के शव को अस्पताल की मोर्चरी में रखवाया है। मृतक की पहचान स्वरूप जिनगर के रूप में हुई है। फायरिंग का आरोपी मौके से फरार हो गया। हालांकि फायरिंग का खुलासा नहीं हो पाया है। पुलिस फायरिंग करने वालों की तलाश में जुट गई है।
मुख्यमंत्री ashok gehlot अपना जन्मदिन नहीं मनाएंगे। जानकारी के अनुसार आज मुख्यमंत्री ashok gehlot का जन्मदिन है। श्री गहलोत ने कहा कि प्रदेश में कोविड उन्नीस की बनी हुई परिस्थिति से हम भी अवगत हैं। कोरोना संक्रमण की बढ़ती रफ्तार के कारण पूरा प्रदेश मुश्किल दौर से गुजर रहा है। वैश्विक महामारी के प्रकोप के कारण मैंने जन्मदिन नहीं मनाने का निर्णय किया है। rajasthan की जनता ने मुझे हमेशा ही भरपूर स्नेह और आशीर्वाद दिया है। यह आशीर्वाद ही मेरी सबसे बड़ी पूंजी है। जिनके परिजन इस घातक कोरोना के शिकार हुए, उनके प्रति संवेदना व्यक्त करने के लिए मेरे पास शब्द नहीं है। इस संकट की घड़ी में मैं स्वयं एवं पूरी राज्य सरकार जनता के साथ खड़ी है। मुझे पूर्ण विश्वास है कि इस वैश्विक आपदा से निपटने में आगे भी सभी का सहयोग मिलता रहेगा। चित्तौड़गढ़ जिले के भोपाल सागर में अकोला पुलिस थाने का स्टाफ कोरोना के संपर्क में आ गया है। जानकारी के अनुसार थाने के लांगड़ी सहित सात कांस्टेबल की रिपोर्ट पॉजिटिव मिली है, जबकि एक कांस्टेबल की पहले ही रिपोर्ट पॉजिटिव आ चुकी है। इसकी सूचना मिलते ही पुलिस महकमे में हड़कंप मच गया। इधर मेडिकल टीमें कॉन्टैक्ट और ट्रैवलिंग हिस्ट्री खंगालने में जुट गई हैं। सभी को गांव ताना में बनाए गए कोविड केयर सेंटर में शिफ्ट किया गया है। पाली जिले के औद्योगिक थाना पुलिस ने संजय खान हत्याकांड का खुलासा करते हुए एक बाईस वर्षीय आरोपी सद्दाम खान और एक बाल अपचारी को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने बताया कि दोनों आरोपियों ने आपसी पारिवारिक रंजिश के चलते गोली मारकर छब्बीस वर्षीय संजय खान की हत्या कर दी थी। मृतक के पिता द्वारा दो विवाह करना विवाद का कारण रहा। पुलिस आरोपियों से पूछताछ कर रही है।
नमस्कार। कोरोना संक्रमण हम सभी के लिए एक चुनौती है, जिसे हम एकजुट होकर हराना है। इसलिए मैं प्रेम नायक श्री गंगानगर से आपका छोटा भाई आप सभी से अपील करता हूं कि कोरोना से बचाव के लिए मास्क पहने, सभी से सामाजिक दूरी बनाएं और बार बार अपने हाथों को धोएं ताकि हम कोरोना को हरा सकें। धन्यवाद।
ताज़ा तरीन खबरों के लिए fighter news को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई न्यूज़ अपडेट होते ही आपके फ़ोन की घंटी बज जाए।
Once again.